आज हम जानेंगे भारत के चमत्कारिक हनुमान मंदिरों के बारे में, जो भारत के विभिन्न राज्यों में स्थित है। hanumanji के चमत्कारिक सिद्धपीठों की संख्या सैकड़ों में है। उन सभी स्थानों पर हनुमान के मंदिर बने हैं जहां वे गए थे या जहां वे बहुत काल तक रहे थे या जहां उनका जन्म हुआ। कुछ मंदिर उनके जीवन की खास घटनाओं से जुड़े हैं और कुछ का संबंध चमत्कार से है। इन हजारों सिद्धपीठों या मंदिरों में से यहाँ प्रस्तुत है कुछ चमत्कारिक और ऐतिहासिक मंदिरों के बारे में जानकारी। हनुमानगढ़ी मंदिर, अयोध्या, उत्तर प्रदेश। हनुमानगढ़ी अयोध्या में स्थित यह सबसे प्राचीन मंदिर माना जाता है। यह मंदिर अयोध्या में सरयू नदी के दाहिने तट पर एक ऊंचे टीले पर स्थित है। यहाँ तक पहुंचने के लिए लगभग 60 सीढ़ियां चढ़नी होती हैं। यहाँ पर स्थापित hanumanji की प्रतिमा केवल 6 इंच लंबी है, जो हमेशा फूलमालाओं से सुशोभित रहती है। इस मंदिर के जीर्णोद्धार के पीछे एक कहानी है। सुल्तान मंसूर अली लखनऊ और फैजाबाद का प्रशासक था। तब एक बार सुल्तान का एकमात्र पुत्र बीमार पड़ा। वैद्य और डॉक्टरों ने जब हाथ टेक दिए, तब सुल्तान ने थक हार कर आंजनेय के चरणों में अपना माथा रख दिया। उसने हनुमान से विनती की और तभी चमत्कार हुआ कि उसका पुत्र पूर्ण स्वस्थ हो गया। उसकी धड़कनें फिर से सामान्य हो गईं। तब सुल्तान ने खुश होकर अपनी आस्था और श्रद्धा को मूर्त रूप दिया हनुमानगढ़ और इमली वन के माध्यम से। उसने इस जीर्ण शीर्ण मंदिर को विराट रूप दिया और 52 बीघा भूमि हनुमानगढ़ी और इमली वन के लिए उपलब्ध करवाई। संत अभ्यारामदास के सहयोग और निर्देशन में यह विशाल निर्माण संपन्न हुआ। हनुमान मंदिर, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश। इलाहाबाद किले से सटा यह मंदिर लेटे हुए hanumanji की प्रतिमा वाला एक छोटा किंतु प्राचीन मंदिर है। यह संपूर्ण भारत का केवल एकमात्र मंदिर है जिसमें hanumanji लेटी हुई मुद्रा में है। यहाँ पर स्थापित hanumanji की प्रतिमा 20 फीट लंबी है। जब वर्षा के दिनों में बाढ़ आती है और यह सारा स्थान जलमग्न हो जाता है, तब hanumanji की इस मूर्ति को कहीं और ले जाकर सुरक्षित रखा जाता है। उपयुक्त समय आने पर इस प्रतिमा को पुनः यही लाया जाता है। बालाजी हनुमान मंदिर, मेहंदीपुर, राजस्थान। राजस्थान के दौसा जिले के पास दो पहाड़ियों के बीच बसा हुआ घाटा मेहंदीपुर नामक स्थान है, जहां पर बहुत बड़ी चट्टान में hanumanji की आकृति स्वतः ही उभर आई है, जिसे श्री बालाजी महाराज कहते हैं। इसे hanumanji का बाल स्वरूप माना जाता है। इनके चरणों में छोकुंडी है जिसका जल कभी समाप्त नहीं होता। यहाँ के hanumanji का विवरण काफी शक्तिशाली एवं चमत्कारिक माना जाता है तथा इसी वजह से यह स्थान न केवल राजस्थान में बल्कि पूरे देश में विख्यात है। यहाँ hanumanji के साथ ही शिव जी और भैरव जी की भी पूजा की जाती है। लोगों का कहना है कि यह मंदिर करीब 1000 साल पुराना है। यहाँ पर एक बहुत विशाल चट्टान में hanumanji की आकृति स्वयं ही उभर आई थी। इसे ही श्री hanumanji का स्वरूप माना जाता है। बालाजी हनुमान मंदिर, सालासर, राजस्थान। hanumanji का यह मंदिर राजस्थान के चुरू जिले के गांव सालासर में स्थित है। इन्हें सालासर के बालाजी हनुमान के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ स्थित hanumanji की प्रतिमा दाढ़ी व मूंछ से सुशोभित है। दूर दूर से श्रद्धालु यहाँ अपनी मनोकामनाएं लेकर आते हैं और मनचाहा वरदान पाते हैं। इस मंदिर के संस्थापक श्री मोहनदास जी बचपन से श्री hanumanji के प्रति अगाध श्रद्धा रखते थे। माना जाता है कि hanumanji की यह प्रतिमा एक किसान को जमीन जोतते समय मिली थी, जिसे सालासर में सोने के सिंहासन पर स्थापित किया गया है।
पांडुपोल हनुमान मंदिर, जिला अलवर, राजस्थान। hanumanji की अनोखी प्रतिमा वाला यह मंदिर राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। अलवर जिला मुख्यालय से लगभग 55 किलोमीटर दूर सरिस्का अभ्यारण्य और अरावली की सुंदर वादियों में स्थित इस मंदिर स्थान को पांडुपोल के नाम से जाना जाता है। सरिस्का राष्ट्रीय पार्क के मुख्य प्रवेश द्वार से 11 किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह मंदिर महाभारत काल की याद दिलाता है। कहा जाता है मंदिर उसी स्थान पर बना है जहां hanumanji ने आराम किया था। कहा जाता है कि पांडुपोल वह प्राचीन स्थान है जहां महाभारत के भीम ने विशाल दैत्य हिडिंब को हराकर उसकी बहन हिडिंबा से विवाह किया था। पांडवों ने वनवास के दौरान यहां शरण ली थी। कष्टभंजन हनुमान दादा महाराज मंदिर, सारंगपुर, गुजरात। गुजरात के भावनगर के सारंगपुर में विराजने वाले कष्टभंजन महाराजाधिराज हनुमान यहाँ हनुमान दादा के नाम से पुकारे जाते हैं। अहमदाबाद भावनगर रेलवे लाइन पर स्थित बोटाद जंक्शन से सारंगपुर लगभग 12 मील दूर है। सोने के सिंहासन पर विराजमान हनुमान दादा की यहाँ स्थित मूर्ति के चरणों में शनि महाराज विराजमान हैं। हनुमान धारा मंदिर, चित्रकूट, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सीतापुर नामक स्थान से 3 मील दूर पर्वतमाला के मध्य भाग में यह हनुमान मंदिर स्थापित है। पहाड़ के सहारे hanumanji की एक विशाल मूर्ति के ठीक सिर पर जल के दो कुंड हैं, जो हमेशा जल से भरे रहते हैं और उनमें से निरंतर पानी बहता रहता है। इस धारा का जल hanumanji को स्पर्श करता हुआ बहता है, इसीलिए इसे हनुमान धारा कहते हैं। हनुमान दंडी मंदिर, बेट द्वारका, गुजरात। गुजरात के समुद्री तट पर स्थित बेट द्वारका से 4 मील की दूरी पर मकरध्वज के साथ में hanumanji की मूर्ति स्थापित है। कहते हैं कि पहले मकरध्वज की मूर्ति छोटी थी, परंतु अब दोनों मूर्तियां एक सी ऊंची हो गई है। अहिरावण ने भगवान श्रीराम लक्ष्मण को इसी स्थान पर छिपाकर रखा था। जब hanumanji श्रीराम लक्ष्मण को लेने के लिए आए, तब उनका मकरध्वज के साथ घोर युद्ध हुआ। अंत में hanumanji ने उसे परास्त कर उसी की पूंछ से उसे बांध दिया। उनकी स्मृति में यह मूर्ति स्थापित है। मकरध्वज hanumanji का पुत्र था। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आभार।